Hey everyone, आज हम बात करेंगे कि टैली में हम receipt voucher का यूज़ कैसे कर सकते हैं। सो वाउचर में मैं एफ सिक्स की दबाऊंगा, सो receipt voucher ओपन हो जाएगा, as you can see here. अब यहाँ मैं पहले एक रिसिप्ट की एंट्री करूँगा, मैं बैंक सेलेक्ट करूँगा, then after मैं जो भी मेरा कस्टमर है वो सिलेक्ट करूँगा। तो देखिए two three six double zero amount हमें लेने की है। अब सपोज़ मैं फुल पेमेंट रिसीव कर रहा हूँ तो simply two three six double zero enter करके मैं अगेंस्ट सेट ऑफ कर दूंगा। Now assume कि मैं पार्शियल अमाउंट रिसीव कर रहा हूँ, फुल अमाउंट रिसीव नहीं कर रहा। सो अगेन मैं यहाँ बैंक सिलेक्ट करूँगा, then after जो भी हमारा कस्टमर है मैं वो सिलेक्ट करूँगा। इस बार मैं यहाँ पंद्रह हज़ार ही एंटर कर रहा हूँ। सो इसके सामने मैं सेट ऑफ कर दूंगा। अब जो भी डिफरेंस रहेगा eight six double zero, so वो अभी तक मुझे पेंडिंग है। ओके, मैं फ्यूचर में जब भी रिसीव करूँगा तो ये सेट ऑफ कर दूंगा। Now assume कि हम ओवर रिसीव कर रहे हैं, मीन्स जो भी हमारा बिल की अमाउंट है two three six double zero and हम रिसीव कर रहे हैं थर्टी थाउजेंड। सो सेम मैं जो भी two three six double zero उसको सेट ऑफ कर दूंगा। बाकी के जो डिफरेंस है वो मैं ऑन अकाउंट, एडवांस या न्यू रेफरेंस शो कर सकता हूँ। मैं करंटली ऑन अकाउंट सिलेक्ट करके सेव कर दूंगा। फाइन। Now day book में एज you can see कि मैं receipt voucher में जाऊंगा तो हमें हमारी रिसिप्ट यहाँ मिल जाएगी। यहाँ से मैं एडिट वगैरह या अल्टर प्लस डी प्रेस करके डिलीट भी कर सकता हूँ। नाउ मैं कोई बैंक इंटरेस्ट वगैरह की आपको एंट्री करके दिखाऊँ, सिंपली यहाँ बैंक सिलेक्ट करूँगा, then after यहाँ मैं लेजर क्रिएट कर दूंगा बैंक इंटरेस्ट का। ओके, बैंक इंटरेस्ट रिसीव्ड जो कि ग्रुप होगा हमारा इनडायरेक्ट इनकम का टू डबल ज़ीरो एंड मैं सिंपली सेव कर दूंगा। अगेन मैं डे बुक में आऊँगा तो एज you can see हमारी रिसिप्ट जो भी है यहाँ दिख रही है। अब सपोज यहाँ मैं चेंज मोड करूँ तो हम double entry mode as well as single entry mode से एंट्री कर सकते हैं। सिमिलरली मैं इस वाउचर को ऑप्शनल भी बना सकता हूँ एज वेल एज मैं पोस्ट डेटेड भी बुक कर सकता हूँ। Okay, so this is for today. Thanks for watching. Kindly like the video and subscribe the channel. Thank you.